ये मिसाइल अटैक वाकई बहुत बड़ी चिंता की बात है, क्योंकि ये मिसाइलें अब तक युद्ध में यूक्रेन के बाकी इलाकों की तुलना में सुरक्षित रही राजधानी कीव में गिरी हैं। वो कीव जहां रूस की सेना घुस नहीं पाई, वो कीव जहां यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की मौजूद हैं और रूस को चैलेंज दे रहे हैं। और कल जब वो यूएन चीफ से मिले तो मिसाइल अटैक कर दिया गया। गौरतलब यह है कि यूएन चीफ ज़ेलेंस्की से पहले पुतिन से मिलने पहुंचे थे। 26 अप्रैल को मॉस्को में पुतिन ने गुटरेस से मुलाकात की थी। उम्मीद थी कि युद्ध की लपटें अगर पूरी तरह बुझे ना तो कम से कम बारूदी प्रहार की तेजी में कमी आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। गुटरेस से मुलाकात के बाद पुतिन की ओर से यूक्रेन के साथ साथ पश्चिमी देशों को परमाणु हमले की धमकी दे दी गई। और वही गुटरेस जब मॉस्को से कीव पहुंचे, ज़ेलेंस्की से मिले, तो उस बैठक के ठीक बाद कीव में मिसाइल अटैक हो गए।
यूक्रेन के शहरों में रूस की मिसाइलों ने कीव, फास्टीव, ओडेशा और खेमेलनित्स्की और अन्य शहरों पर रूसी मिसाइल हमले एक बार फिर साबित करते हैं कि अभी रिलैक्स करना जल्दीबाजी होगी। हम ये नहीं सोच सकते कि युद्ध अंत की ओर पहुंच रहा है। हमें अभी भी लड़ना चाहिए और कब्जेधारियों को खदेड़ना चाहिए।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।